नमस्कार मैं प्यारे दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल एम किलासेज में तो फाइनल ये आपका भाई पुलत किलाज ड्रोइंग में पास होने के लिए कितने नम्मर चाहिए उस वीडियो को लेकर आप सभी के सामने हाज हो चुका है आप सभी पूरे यूटूब पर साथ करके हाल ली होंगे कि ड्रोंग में पास होने के लिए कितने नम्मर चाहिए क्या सुप यह नहीं मिलताया क्या में visit सप्लिमेंटोड ऀ आते हैं या नहीं आते ह। यहार आप पुछी यूटूब पर सर्च करने होंगे हैं आप ऊसा विडियो किसी ने बनाकर बनता willing रखा की आपको डून्हें वास्तिका दिखा सके आपको पूर तिखा सके कि ड्रोइं में क्या और लाओ य सारा तो लेगिन आपका भाई आपको पूरुब के साथ दिखाया देगो आप सभी ने रिक्वेस्ट की मुझसे इसर ड्रोइंग में पासिंग माक्स के लिए वीडियो जरूर बनाओ तो यार आपका भाई आपकी रिक्वेस्ट को कभी भी नेजर अंदाल नहीं कर सकता और आपकी लिए उस वीडियो को लेकर आ गया है लेकि तो यार वीडियो को स्टार्ट करता हूं तो सुन ना बच्चों पहले ध्याद से देखो मैंने लिखा हुआ है ड्रोइंग पासिंग माक्स 2023 है ना कि ड्रोइंग पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए तो देखो बच्चों मैं आपको पहले यह बता दू कि ड्रोइंग क सब्सक्राइब भेजा जाते है बच्चों वह आपके भेजा जाते है शे वह चुन प्रैक्तिकल परिच्छा होती है प्रायोगी परिच्छा वह होती है आपकी 70 नंबर की तो 24 चे और सबस्क्राइब हो गया 100 नंबर का ठीक है अब देखो बच्चों मैंने देखा हुआ है पर ब्रोईन में पास होने के लिए कितने मार्स चाहिए तो इस टोपिकों में तीसरे नमर पर डिसकस करने वाला है क्योंकि उससे पहले में आपको दो चीज़े किलियर कर दूँ एक तो ग्रिसमार्स मिलता है या नहीं सप्लीमेंटरी होता है या नहीं बच्चों आप सुनकर हैरान हो जाओ परेसान हो जाओ लेकिन हैरान और परेसान होने कोई बात है नहीं ऐसी क्योंकि बच्चों यह वास्तिता है और वास्तिता आपके सामने आने वाली है आप ध्यान से सुनना जो पहला क्वेंट लिखा हुआ है मैंने ड्रोईंग में ग्रिसमार्स मिलता है या नहीं तो बच्चों आप हमेसा याद रखना डोइम सब्झेक्ट के अंदर ग्रिस्मार्क्स नहीं मिलता नहीं मिलता वाई ग्रिस्मार्क्स नहीं मिलता डोइम के अंदर बात के लिए burst पुरूब दिखांगा टेंसर मतलो विल्कुल भी लेकर आया है तुमारा भाई प्रोप है ना टेंसर ना लो वीडियो को पूरा देखो पुरूब दिखांगा ठीक है अगरा आपकर सेकंड पॉइंट है ड्रोइंग में सप्लीमेंटरी होता है या नहीं होता अरे मेरे भाई जब ग्रीसमाक्स ही नहीं मिल रहा तो सप्लीमेंटरी काईका मिलेगा रहे बाबा सप्लीमेंटरी भी नहीं मिलता इसके अंदर है ना अब आएगा मज़ा तुम्हें कहते है टीचर पढ़ लो यार पढ़ लो पढ़ लो ना पढ़ साब हम तो वैसे जानव में पढ़ बता रहा हूं रुको पुरुक के साथ बताओं टैंसर ना रहा हूं देखो ड्रोइंट में पास होने के लिए कितने माक्स चाहिए तो बच्चों याद रखना यदि आपको ड्रोइंट सब्जेक्ट में पास होना है तो आपको चार नंबर लाने होंगे ठ्योरी में पहली यारा प्राइवी परिच्छा के नंबर पासिक मार्ख में एड होते हैं और स्फिर पेपर के और सत्राव के प्रेटिकल परिछा डिपेंड नहीं करती पास होने के लिए आपको कितने नंबर चाहिए बहु एक चीज़ अलग है पास होना है तो इन दोरों को मिलागा आपको और नमर लाने होंगे और कितने नमर लाने होगे उसको नहीं यहां फरक बता रहा है, सुनना नहीं से, देख ओर चोट पेपर में आपको चोगिस में से चार लाना होगे, ठीके लेगिन एक कंडिसे नियुए सथाराम के दिए आपके छे गए, तो टोटल आपके आने चाहिए 10 नहीं कर दिए आपके paper और 17 मिलाकर 10 Marks तो आप वो जाओगे बच्चो pass यदी याद रहे यदि आपने paper में आप लिया है चार box और 17 के रहें आपके 5 Marks तो चार पांच क्या हो जाएंग नो हो जाएंगा नो होने के बाद और भी प्रास नहीं होंगे नाई गिरिस मिलेगा नहीं सप्लिमेंट्री मिलेगा यह चीज मैंने पहले ही आपको सामने किलियर कर दिये ठीक है अब आप के होगे सारे प्रूप दिखाड़ों मजा सा आजाएगा ना तो बिल्कुल आपके सामने स्क्रीन पर में एक राजिस्थान मादमित सिप्छा बोर्ड 2020 की एक मार नहीं स्टूडेंट्ट नाम है रहुल खान् नाम है रजाग खान और मदर का नाम है हसीना ठीक है जी देखो हिंदी मार्सी इदिया आपने पूरी देखिली हो भी तो यहाँ प्हेल लिखा हुआ है बच्छो तो फेल लिखा हुआ है तो पीच है राज राज सुनना राज है क्या वासतम में ड्रोईं में प्हेल नहीं है ये फैल किसमें शुना, देखो हिंदी में टोटल 49 नमबर है, पास है, 23 नमबर चाहिए आपको पास होने के लिए, ठीक है, इंग्लिस में बच्छो आये 27 नमबर, ठीक है, और जोग्राफी में इसके नमबर आये है, 9 नमबर, 9 नमबर आये 3 में से 13 गए 17 के, तो 22 होए, इस व ये डोग्राफी में विए 10 के पिछे, एक नहीं लिखा हुआ है, बच्छो, ये आप के लिखा होता क्यों फैल हो जाता, अब इन फैल क्यूं वहा जेखो हिए जोग्राफिक में, और जोग्राफिक फैलोगें और जो ग्राफियों थे होई जो ग्राफियों'RE यह ना है। जो ग्राफियों पास होने के लिए cinco पेश्रीन चाहिए। दो इसे इंपर शोड़ा यहां नुअच हो जाए है लेकिन आप दिखान दो प्रेंग सब्जेक्ट पर ड्रोइंग चार नमर आए छे नमर गए 17 के तो चार उच्छे दस हुए लेकिन ड्रोइंग में कहीं ये फैल नहीं ये बच्चो इसका मतलब क्या सब्जाए कि 4 नमर ये आपके 17 के आते हैं चार नमर ये आपके थोरी में आते हैं 6 नमर आपके 17 के वेज़े जाते हैं तो आप बिल्कुल पास हो अब मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि मैंने आपके सामें 4th कुट लिखा ही हुआ है ड्रोइंग में फैल कब होते हैं अब मैं दिखा हूँग आपको फैल दस से कम नमर चेह दो ब्रोइब डिखियों कम नमर लो कर आपको नम हैं स्टुडेम का हिमार समा फादका नमرا न मदर का नम है नम स कुछ हम देखो बात करें हिंडी में को टैठीिस है इंगलिस में 21 है हना और बात करें हम जो ग्रावडी में 16 है, ठ्योरीन आये, 14, 17 हो गए, 30 हो गए, और बात करें हम ड्रोइंग की है, है ना, तो दो ड्रोइंग ही देखा आपको बच्छों ड्रोइंग में, ड्रोइंग में 3 नमबर आये इसके, ठ्योरीन में 6 नमबर गए 17 के, कितने हो गए ट्टल, 9 नमबर, और ग्रेस माल्सूर सप्लिमेंट में तो मिलता नहीं, तो ड्रोइंग में फैल है, तो बाकी में पास हो रहा हो, लेकिन जो पूरा प्रोटल होगा, वो फैल माना चाहेगा, तो बच्छों आप समझ गए होगे, कि ड्रोइंग में पास होने के लिए आपको 10 नमबर चाहिए, कि आपकी ड्रोइंग में पास हो राए कर आपकर आपके नमर आता है ड्रोइंग में, किसको मिला का बेपर को और सटना को मिला का, तो आप क्या ओ displeet को बढ़ आपको होगे, ये जान गाई, आपकी भाई की वीडियो आप कैसी लगी, अच्छी लगी, हो बुरी लगी, हो हो तो आपके सेवा में comment box हमय सा खिला रेता है अब जो बुचih को देख रहा है कि क्यीमें के बाद रहें बुच करने के बाद ही वीडियो तो आप सर की हलो जीक्तिफिम जए तो मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हूं जै भारत